Come to the section E, जिससे सबको मतलब ऐसा लगता है कि फाइव मार्कर, फाइव मार्कर सबसे पहले इसी को अटेम्प्ट कर लो। ठीक है, आपको अटेम्प्ट कर लेना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। सेक्शन तो अगर अटेम्प्ट कर रहे हो तो एक क्वेश्चन एक जगह पर पूरा अटेम्प्ट करना है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। अगर मैं बात करता हूं सेक्शन ई की, the following questions are long answer type and carry five marks each. All questions have an internal choice. और एक क्वेश्चन हमारे पास ये आ जाता है, इंटरनल चॉइस है भाई इसके अंदर। क्वेश्चन ये आया, एक क्वेश्चन है थर्टी वन का ए पार्ट। अब पर्पल कलर कंपाउंड, मैं इसमें बता देता हूं सारे क्वेश्चन एक साथ नहीं आए हैं। थ-, इसमें थर्टी वन में कितने सेक्शन है और ईच मार्क्स कितना कैरी कर रहा है। अगर थर्टी वन की मैं बात करता हूं तो थर्टी वन कैरी, थर्टी वन क्वेश्चन जो कैरी करता है, थर्टी वन question carry five marks A part, then, A part two marks का, बी पार्ट थ्री मार्क्स का। ठीक है, ए पार्ट टू मार्क्स का और बी पार्ट थ्री मार्क्स का, और उसमें भी टू मार्क्स हैं तो एक मार्क इसका, एक मार्क इसका। ऐसे ही जब हम बी पार्ट की बात करते हैं तो ध्यान से देखो, बी में भी थ्री पार्ट्स हैं, एक एक एक। कहां से बचा फाइव मार्कर? ये पांच क्वेश्चन दे दिए एक एक मार्क के, तो बच्चे तो बन तो गया एक मार्कर ही। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि केमिस्ट्री के अंदर वन मार्कर टाइप के क्वेश्चन ही मैक्सिमम आने हैं। पर वो है कि फाइव मार्कर, उसमें बस पांच क्वेश्चन वन मार्क के, सारे सिंगल एक एक सिंगल सिंगल उसके क्वेश्चन होते हैं, तो ध्यान से एक एक मार्कर के क्वेश्चन ज्यादा है। चलिए come to the next question, previous question. अभी हमारे पास अब पर्पल कंपाउंड, अच्छा पर्पल कंपाउंड होता है KMnO4, बस याद रख लो ऑर्गेनिक में हमें इसी का काम आने वाला है। Which is a strong oxidizing agent? Yes, KMnO4 is a strong oxidizing agent. Used for bleaching the wool, ठीक है, वूल की ब्लीचिंग में काम आता है, ऑक्सीडाइजिंग। कॉटन बिल्कुल आता है, silk and other textile fibers. Was added to three test tube along with H two S O four, means basic solution हमने बना दिया। It was followed by strong heating, हमने ठीक है उसको इसके बाद हीट कर दिया। हीट करने में जो रिएक्शन होनी थी वो हो जाए ताकि। In which of the test tube A B C, ठीक है, there is are three test tube A B and C, violet vapours will appear. ठीक है, अभी इन्होंने हमें और कोई इंफॉर्मेशन दी है। The bubble of the gas evolve is extinguish a burning matchstick, write an equation for the above. अब इन्होंने हमारे पास इंफॉर्मेशन दी है, this is the oxalic acid, और PbS और this is the Ki। चलो आओ बच्चों, मैं आपको ना इनकी रिएक्शंस बता देता हूं। पहले हम ऑक्सैलिक एसिड के साथ बात करते हैं। अगर मैं KMnO4, अब देखो मैं आयनिक इक्वेशन लिखने जा रहा हूं, कौन सी? आयोनिक इक्वेशन। आयनिक इक्वेशन ही हमारे काम आने वाली है। अगर मैं आयनिक इक्वेशन लिखता हूं तो MnO4 जो कि KMnO4 से आया होगा माइनस ये A के लिए, जो कि ऑक्सलेट आयन, ऑक्सैलिक एसिड से भी आप चाहें तो लिख दो, इतना कोई वो नहीं है हमारे पास। They will react in acidic medium. मैं बैलेंस करके अभी नहीं दिखा रहा, पहले मैं प्रोडक्ट बनाना बता रहा हूं, बैलेंसिंग को मैं इसके बाद बताऊंगा। अगर हम इसको बैलेंस करेंगे तो हमारे पास ये बन के आएगा और दिस विल फॉर्म, हमारे पास क्या बनाएगा, M N two plus plus M N two plus, और यहां पर आ जाएगा हमारे पास क्या आ जाएगा, CO2। ये फायर एक्सटिंग्विशर की तरह काम करेगा। नाउ सेकंड उसमें टेस्ट ट्यूब में हमारे पास क्या अवेलेबल था, if I am talking about in the second test tube, second test tube में PbS है, ठीक है। PbS के साथ अगर मैं रिएक्शन की बात करता हूं, भैया देखो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये, और अपने आप को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। तो M मतलब अपने आप को रिड्यूस करेगा MnO4 minus, अगर हमारे पास प्लस में क्या है PbS, सल्फर भी प्लस, वो सॉरी लेड जो है प्लस टू में है, और ये हमारे पास क्या है, हाँ जी ये प्लस टू में है, और ये हमारे पास आ जाएगा, आ, आ, ये अगर हम बात करते हैं तो ये बन के आएगा S2 minus में। अच्छा, इनका ऑक्सीडेशन कराना है तो हमारे पास जो ऑक्सीडेशन में आएगा Mn2 plus, अगर हम बात करते हैं प्लस सल्फर जो होता है S2 से हमारे पास सल्फर 2 में पहुंच जाता है, माइनस टू से जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में पहुंच गया। पॉइंट क्लियर हो गया, माइनस टू से zero two zero oxidation state में पहुंच जाएगा। नाउ सी टेस्ट ट्यूब की बात करते हैं, अगर हम सी की बात करते हैं तो C is the K I, M N O four minus plus, this will be the K I, और अगर मैं के आई, आयोडीन माइनस आएगा भाई साहब, इससे आई माइनस, अगर आई माइनस आएगा तो it will convert into the M N two plus और प्लस आई टू, क्या बनेगा, आई टू बनेगा। यहां पर आएगा बच्चों S O four two minus.
अब यहाँ पर जो मेन हमारे जो बनने वाले वो थे हमने वो बना दिए। आइए अब क्वेश्चन को थोड़ा सा पढ़ते हैं। भाई मैंने आपको पढ़ा, violet vapours will be form, किस टेस्ट ट्यूब में बनेंगी वायलेट वेपर्स? भैया वायलेट वेपर्स बनेंगी जिसमें आयोडीन, आयोडीन वायलेट कलर का होता है, तो यानी this is C. The bubbles of the gas evolve will extinguish a burning matchstick, write a equation for both above. यानी कि हमारे पास जलती हुई माचिस की तिल्ली को कौन बुझा सकता है जिससे CO2 निकल रही है, यानी कि हमारे पास क्या हो जाएगा ए। आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन कौन कौन सी लिखनी होंगी, इनको आपको बैलेंस करके लिखना है, इसको और इसको, बस इतना सा आप बैलेंस लिख करके लिख देंगे, you will get the 2 marks perfectly. चलिए बच्चों नेक्स्ट बात करते हैं। अब मेटल आयन, एक हमारे पास कौन है, Mn plus, Mn plus होना चाहिए, of the first transition series having D5 electronic configuration. This is not Mn plus, this is the Mn plus. Transition state 5 electronic configuration combined with 3 didentate. Didentate means जिसके पास दो, मतलब दो सेंटर है इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के लिए। Ligands assuming del O is greater than P. भाई इन्होंने कुछ डेटा दे दिया है, एक तो दे दिया है D5 electronic configuration और ये दे दिया है del O is greater than P, ये बड़ा है वैल्यू। यही इंफॉर्मेशन दी है ना, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। हाँ जी, यही इंफॉर्मेशन दी है, del O is less than, बच्चों is less than, is less than, less than P, is less than P. चलिए इन्होंने हमें ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। अब पूछा क्या है ये तो देख ही लेते हैं। अगर हम पूछने की बात करते हैं तो draw the crystal field energy level diagram for the three D series of this complex. इस कॉम्प्लेक्स के लिए हमारे पास क्या करना है, थ्री, मतलब, अ, थ्री डी सीरीज के इस कॉम्प्लेक्स के लिए एनर्जी लेवल डायग्राम आपको क्या करना होगा कि हमारे पास ऐसे 1 2 3 4 5 ये बोले जाएगा degenerate d orbitals, d orbitals. इसके बाद सभी के सभी ऑर्बिटल्स बनाने हैं under the influence of, under the influence of Symmetric crystal field, symmetric crystal field. इसके बाद क्या हो जाएगा, इसमें से दो ऊपर लेके जाएंगे और तीन हमारे पास नीचे आए। इसमें भी पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन दिखा देंगे आप। अब राइट now इन्होंने बोला हुआ है कि पेयरिंग एनर्जी इज मोर, मतलब पेयर अप करने में एनर्जी ज्यादा लग रही है, तो दिस इज डेल ओ और this is less than pairing energy, pairing energy is more. तो आप क्या करोगे, एक दो तीन चार पांच, बन गया बस। This is a crystal field CFT diagram जो इन्होंने पहले पार्ट में पूछा हुआ है। कितने मार्क्स का है? अगर मैं आपसे मार्क्स की बात करता हूं तो this is a one marker, one mark पूरे, कोई नहीं कटेगा। Now come to the next, what is the hybridization of M N plus. इसमें यार ये ना एम एन नहीं है, this is the M N plus है in this complex and why. भाई देखो हमारे पास ये ऑर्बिटल जो डी ऑर्बिटल है अभी फ्री नहीं है, so what should be the hybridization. अगर अगले स्टेप में बात करूं तो Hybridization देखो हमारे पास सिक्स लिगेंड्स हैं, तो यानी कि या तो हो सकता है sp3d2 या फिर d2sp3, inner orbital खाली नहीं है, तो हमारे पास कौन सा कॉम्प्लेक्स बनेगा? आपका बस आंसर इतने में चल जाएगा काम। सेकंड बी पार्ट आएगा hybridization, hybridization is equal to क्या हो जाएगा, sp3d2। क्या हो जाएगा, sp3d2। Point clear हो गया, sp3d2। अगर हम बात करते हैं sp3d2 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, प्रीवियस क्वेश्चन देखते हैं, hybrid, name the type of isomerism exhibited by this type of complex. बच्चों जब ये कंपाउंड जो होता है ना, इसका स्ट्रक्चर मैं आपको बना के दिखाऊं, मान लो मेरे पास मेटल एम है और ये कुछ ऐसा टाइप का स्ट्रक्चर बन के आएगा, एक सेंट्रल एटम, एक एक एक, this should be like this, this ऐसे बन के आएगा, और this is a E N, मान लो कोई बाइडेंटेड होगा, ये हो गया बाइडेंटेड लिगेंड, ई एन का ही एग्जांपल ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। E N ethylene diamine, ethylene diamine. तो ये जो कॉम्प्लेक्स बनाता है ये बनाता है optical isomerism. It shows the optical, क्योंकि इसका एक मिरर इमेज बन के आएगा, और आप ये वर्ड लिखा हो या ये डायग्राम बनाने के बाद एक मिरर इमेज बना दो, दोनों केस में आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, आपके कोई मार्क्स नहीं कटेंगे यहां पर। चलिए हमारे पास हो गया, तीनों पार्ट हो गए या नहीं हो गए? यस, तीनों पार्ट इसके समझ में आ गए हमें, हमने मतलब कर लिया है इसको। Come to the next one, अगर हम अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, We come to the next question. Now एक डेटा हमारे पास गिवन है। अब ये डायग्राम पता नहीं आपको विजिबल है या नहीं है, उम्मीद करता हूं कि ये जो लिखा हुआ है ये आपको विजिबल होगा। Using the valence bond theory, हमें वैलेंस बॉन्ड थ्योरी की हेल्प से identify A B C D E F, यानी कि this is A, this is B, this is D, this is C, this is E, this is F. ये चार चीजें निकालनी है। तो यार मैं ना क्या करता हूं, मैं डेटा वाइज मेरे पास, क्योंकि मुझे इसमें विजिबिलिटी नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ मुझे ब्लर नजर आ रहा है, तो इस ब्लर की वजह से मैं एक मैं उठाता हूं, मैं इस सैंपल पेपर को पिक किया और मैं इसके हिसाब से डेटा लिख देता हूं। आप लोग इसके लिए आप क्या करेंगे, पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद उसमें देख लेंगे कि क्या-क्या हमारे पास है। चलिए अगर हम बात करते हैं इसके सॉल्यूशन की, तो मेरे पास ए निकालना है। हमारे पास कॉम्प्लेक्स जो है that is the C O F, ये गिवन है फोर और two minus. A is, they are asking कि इसमें सेंट्रल एटम क्या है, तो ए जो हो जाएगा, A is a central atom, कौन सा हो गया सेंट्रल एटम हमारे पास हो गया that is cobalt. भाई इसमें कोबाल्ट ही तो है, क्या नजर आ रहा है इसमें, that is cobalt. चलो इन्होंने बी पूछा हुआ है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अच्छा बच्चों this is the weak field ligand, weak field ligand. अच्छा इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालता हूं तो x minus four और is equal to minus two, तो x is equal to plus कितना आ गया हमारे पास, x is equal to plus two. भाई इधर जाएगा तो प्लस टू आएगा। अच्छा कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू प्लस में लिख देते हैं। कोबाल्ट होता है बच्चों 27 एटॉमिक नंबर, कितना होता है 27। अगर 27 का लिखूंगा तो that is the argon और three D seven four S zero. अगर तुम थ्री डी सेवन के हिसाब से निकालते हैं तो एक दो तीन और चार, एक दो तीन चार पांच छह और सात। How many unpaired electron? Three. Answer हो गया। तो what is B? B is equal to three. आपको एक्सप्लेनेशन करने की जरूरत नहीं है, अगर आप डायरेक्ट भी लिख देते हैं इसके आंसर तो इस पे कोई नंबर आपके काटने से रोक नहीं सकता है, क्योंकि ये जो टेबल गिवन थी ये थ्री मार्क की टेबल थी और थ्री मार्क के टेबल में आपको ईच पार्ट जो है हाफ मार्क्स का है। नाउ इन्होंने पूछा हुआ है सी। अब अगले कॉम्प्लेक्स पे बढ़ते हैं। अगले कॉम्प्लेक्स यानी कि इसमें अगला कॉम्प्लेक्स है हमारे पास C R H two O whole, क्या पूछा हुआ है ट्वाइस, और C two O four whole कितना पूछा हुआ है ट्वाइस। ये कॉम्प्लेक्स है और इन्होंने इसका पूछा हुआ है hybridization of central metal atom, hybridization of central metal atom. बच्चों अगर मैं इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालता हूं that is x minus zero या प्लस जीरो माइनस, इस पे सी टू ओ फोर पर एक पर चार्ज होता है माइनस टू, तो minus four is equal to zero, तो C R is equal to plus four.
भैया क्रोमियम प्लस चार ऑक्सीडेशन स्टेट में है, सोच रहे हो? अब लिखा तो यार उन्होंने यही है, वैसे तो प्लस थ्री में ज्यादा स्टेबल होता है, पर अगर हमने क्रोमियम का ऑक्सीडेशन मतलब Hybridization लिखा क्रोमियम फोर प्लस का, तो इसका एटॉमिक नंबर होता है बच्चों चौबीस। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगा तो खुद ही सोचो क्या आएगा, आर्गन थ्री डी, डी में कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे भाई? पहले four S one three D five था, एस से एक निकला, डी से तीन निकलेंगे, चार निकाल लें तो थ्री डी टू। अब यार हमारे पास अगर मैं बात करता हूं एक दो तीन और चार, इलेक्ट्रॉन है दो, बस दो ही है, और डेटा में सिक्स बाइडेंटेड लिगेंड है, दिस इज द मतलब इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर है दैट इज अ सिक्स। तो इसके हिसाब से दो ही Hybridization पॉसिबल है, या तो हो सकता है D two S P three और या हो सकता है S P three D two. आप खुद ही सोचो, इनर डी ऑर्बिटल खाली है, क्यों नहीं होगा इनर डी ऑर्बिटल में? तो Hybridization यानी कि जो सी आंसर आ जाएगा that is a D two S P three, D two S P three. Point clear हो गया, क्या हो जाएगा डी टू एस पी थ्री। अगर हम नेक्स्ट की बात करते हैं बच्चों, नेक्स्ट नेक्स्ट उन्होंने बोला हुआ है कि भैया सी के बाद Hybridization number of unpaired electron दो, यानी कि हमारे पास नंबर ऑफ नंबर ऑफ अनपेयर्ड नहीं पूछा हुआ है। Hybridization के बाद मैग्नेटिक बिहेवियर इन्होंने पूछा हुआ है D, it is a paramagnetic. क्या होगा? It is a paramagnetic in nature. Point clear हो गया। अगर हम नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अरे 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 पेज ऐड करो अभी तो हम नेक्स्ट डेटा की बात करते हैं, तो नेक्स्ट डेटा है N I C O whole four. बस इसमें होता क्या है बच्चे, कॉन्फ़िगरेशन इन्होंने लिख के दे रखा है कि निकल का जो configuration of the metal ion है this is the three D eight four S two है। पूछा हुआ है hybridization of the metal. Hybridization of metal की बात करता हूं तो होता क्या है, इसके अंदर Hybridization जो निकल के आता है this is a four P zero होता है। अच्छा, CO carbonyl is a strong ligand, अगर मैं स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है हमारे पास तो carbonyl is a strong ligand, ये क्या करेगा, ये जो डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन है एक दो तीन और चार हमारे पास, और फोर एस में जो इलेक्ट्रॉन है और पी के इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल खाली है, तो ये एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और ये एक, ये इसमें जंप करेंगे, ये इसमें जंप करेंगे, और इसके बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, ये इसमें जंप करेंगे, जंप करने के बाद क्या हो जाएगा बच्चे, ये ऑर्बिटल फुल्ली फिल्ड हो जाएगा। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और ये खाली रहेगा। और इस खाली होने की वजह से ये वाला पार्ट का Hybridization निकल के आएगा sp3। क्या निकल के आएगा? sp3। तो हमारे पास ये sp3 निकल के आएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? Hybridization sp3। Now they are asking geometry of the complex. अगर Hybridization sp3 है, this is the E, E, E निकल के आया है, और F जा जाएगा, that will become tetrahedral. क्या निकल के आएगा? टेट्राहेड्रल। तो ये वाला पार्ट कंप्लीट हुआ। Come to the next part, write the ionic equation of the reaction of acidified K2Cr2O7 with H2S and FeSO4. बच्चों जब रिएक्शन हमारे पास आएगा, राइट the ionic equation. अगर हम इसकी बात करते हैं आयनिक इक्वेशन की बात, तो हम लिखते हैं पहला बी पार्ट का फर्स्ट पार्ट। ये K2Cr2O7 यानी कि Cr2O7 2 minus, ionic equation बोल रहा है किसके साथ? H2S यानी कि S2 minus. Balance करते हैं इसको तो ये बनता है Cr2 plus में और प्लस S में बन के आता है सल्फर। चलिए इसको बैलेंस करने का तरीका देख लेते हैं। इसकी पास ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स, तो प्लस सिक्स की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू में कन्वर्ट हो रही है। किसमें हो रहा है? प्लस सिक्स से प्लस टू में जा रहा है। ठीक है, आपको रिडॉक्स में बैलेंसिंग तो आती होगी। सिक्स प्लस सिक्स से प्लस टू में जा रहा है तो थ्री का चेंज प्लस सिक्स से, आहा, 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 गलत हो गया, गलत हो गया, that should be the plus three. तो how much change? Three का चेंज। जब थ्री का चेंज हो रहा है और दो क्रोमियम है तो that is the six, minus two से जीरो जा रहा है, that is the change of two. Ratio लेंगे तो three is to one, cross multiply कर देना है यहाँ पर। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो this is a one, this is chromium is a three, हमारे पास सल्फर is a three. चलिए आपके पास क्रोमियम, अगर हमारे पास, अगर हम यहां पर देखते हैं क्रोमियम दो है तो मेक it to, sulphur तीन है तो मेक it three. अच्छा चार्ज देखते हैं, यहां पर टू नेगेटिव, थ्री टू जा माइनस एट, चार्ज कितना है इधर माइनस एट, और इधर चार्ज कितना है, इधर है चार्ज हमारे पास थ्री टू जा सिक्स प्लस सिक्स। मैं कितने हाइड्रोजन ऐड करूं, मैं ऐसे कितने हाइड्रोजन ऐड करूं, आठ और छह, चौदह हाइड्रोजन अगर मैं इधर ऐड कर देता हूं, किधर, इसको मैं यहां से हटाता हूं, थोड़ा सा छोटा करता हूं, प्लस फोर्टीन एच प्लस, तो रिएक्शन दोनों साइड चार्ज बराबर हो गया। इधर हाइड्रोजन ऐड करते ही ऑक्सीजन जो हो गया डिसबैलेंस, तो ऑक्सीजन के लिए हमें क्या करना होगा, सेवन एच टू ओ इधर ऐड करना पड़ेगा। बाय डिफॉल्ट देखोगे किस्मत ये रहेगी हमारी सेट ऐसी, अगर ये कैलकुलेशन करो किस्मत सेट क्या हमने बनाया इस तरीके से इसको, अगर आप इस तरीके से बैलेंस करते हो तो देखना लास्ट में ऑक्सीजन बाय डिफॉल्ट बैलेंस मिलेगी।
नाउ अगला पार्ट, अगला पार्ट मैं आपके लिए यहाँ पर केवल बैलेंस करके नहीं दिखाऊँगा, आप बैलेंस रिएक्शन कमेंट बॉक्स में आप करके बताएँगे। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि आयरन जो है अगर K two C R, sorry अब मैं आयरन की इक्वेशन बोला हुआ है तो C R two O seven two minus plus iron F E two plus से this will convert into the C R three plus और आयरन हमारे पास कन्वर्ट हो जाता है एफ ई थ्री प्लस। बस एसिडिक मीडियम में आपको बैलेंस करना है, K two C R two O seven basic में नहीं काम करेगा, एसिडिक में ही काम करेगा और आपको बैलेंस करके लिखना है। और वैसे भी लिखा हुआ भी है एसिडिफाइड। पॉइंट क्लियर हो गया? कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा जरूर कि क्या बैलेंस करके आ रही है इक्वेशन। चलिए come to the next one. अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, give the reason for the following 32 का A. The reaction of ethanol with acetyl chloride is carried out in the presence of pyridine. एक रिएक्शन का सीधी सी बात बताता हूं, इसका एक लाइन का आंसर है क्योंकि वन वर्ड है। Pyridine is a strong, A part अगर हम वन लिखते हैं, पिरिडीन is a, ठीक है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है, it is a, it is a organic base, it is a organic base. And जब रिएक्शन ये कराता है एसिटल क्लोराइड से, तो हमारे पास एसिटल क्लोराइड में इसका वर्क जो आएगा to capture, to capture the HCl, ताकि HCl हमें फर्दर रिएक्शन में पार्टिसिपेशन में और कुछ अफेक्ट ना डाले। जब रिएक्शन में HCl बना होगा उस HCl को कैप्चर करने के लिए काम करेगा ये, ठीक है। चलिए पहले का आंसर हो गया। अगर मैं इसकी मार्किंग स्कीम की बात करता हूं, अगर मैं इसकी मार्किंग स्कीम की बात करता हूं तो ये है हमारे पास वन मार्कर क्वेश्चन, ठीक है। Now next आता है cresol are less acidic than phenol. इसके आंसर को अगले उस पर समझते हैं। यार बच्चों क्रिसोल क्या करता है, अगर मैं इसके आंसर को समझता हूं, क्रिसोल यानी कि बी पार्ट, अगर हम बोलते हैं cresol are these compound O H और सी एच थ्री, और this is the orthocresol O H and this is the C H three, this is the metacresol और this is O H and C H three. बच्चों कोई सा भी क्रिसोल ले लो आप, अब जनरली तरीका क्या होता है, क्रिसोल को जनरल तरीका लिखने का होता है लाइक ओ एच और ऐसे करके सी एच थ्री।
अगर मैंने क्या करा, ठीक है, मैंने इससे H plus निकाला तो ये बना होगा this is O minus और सी एच थ्री। अगर केवल मैंने फिनॉल से O minus निकाला और मेरे पास फिनॉल से अगर केवल O minus निकालूंगा तो this will, this is the electron donating group, electron releasing group, and electron releasing group destabilize the phenoxide ion, due to which electron releasing group, आपका आंसर में electron releasing group destabilize the phenoxide ion, hence phenoxide ion को डिस्टेबलाइज करेगा, hence cresol is less acidic, hence cresol is less acidic. अब होगा क्या आपको कोई सर उससे क्या होगा यार बच्चे, वो एसिड बहुत अच्छा होता है जिनसे H plus निकलने के बाद जो एनायन बनता है वो स्टेबल हो। अब ये क्रिसोल, ये सी एच थ्री ग्रुप क्या कर रहा है, ये इसको डिस्टेबलाइज कर रहा है। डिस्टेबलाइज करने की वजह से ये जो एनायन बना है ये लेस स्टेबल है। फिनॉल वाला एनायन जो है वो इसके कंपेयर में ज्यादा स्टेबल है, इस वजह से फिनॉल ज्यादा अच्छा एसिड होगा as compare to cresol. Point clear हो गया। बस इतने आपको इतना रिप्रेजेंट करना था। बोला हुआ है are less acidic, definitely they are less acidic. क्यों? Because C S three group is हमारे पास electron releasing which destabilize the, which destabilize the क्या करेगा, फिनॉक्साइड आयन। बस इतना सा हमारे को आंसर लिखना था। चलिए इसमें कोई मार्क्स नहीं आपका कटता। Williamson process is used for the preparation of ether from alkyl halide. Identified the alkyl bromide with sodium alkoxide used for the preparation of 2-ethoxy 3-methyl pentane. बड़े प्यारा क्वेश्चन है। लिखते हैं 2-ethoxy 3-methyl pentane, यानी कि 3-methyl pentane है हमारे पास। अगर इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं तो 2 इथॉक्सी है, तो that should be the C H three, C H, C H, C H और सी एच थ्री, और that is the O C two H five. Ethoxy लिखा हुआ है ना, यस, 2 इथॉक्सी, तो that should be the C H two और सी एच थ्री। और अब मैं लगाता हूं, अ, 3 मिथाइल, 1 2 3, इस पे सी एच थ्री और इस पे सी एच थ्री लगा दिया मैंने, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हम्म, सी एच थ्री लगा दिया, then C H two. चलो ये है हमारे पास identified the alkyl bromide and sodium alkoxide use for the preparation of the two ethoxy, हमें ये बनाना है बच्चे यार। अब देखो सुनो ध्यान से, एक टाइप की ये अल्कोहल में सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है भाई, ये अल्काइल ब्रोमाइड और सोडियम एल्कोक्साइड, मुझे ये ग्रुप बनाकर लाकर देना है। चलो ठीक है, इसकी दो पॉसिबिलिटी हो सकती थी। अगर हम बात करते हैं, मैं एक बार कंफर्म कर लेता हूं, स्ट्रक्चर हमारे पास यही बनेगा, टू इथॉक्सी, यस, एक दो तीन चार पांच, टू इथॉक्सी थ्री मिथाइल, एक दो तीन, तीन से उसमें मिथाइल बोल दिया, पेंटेन एक दो तीन चार पांच, yes right, structure is right. तो यार देखो हमारे पास जो है या तो ये वाला portion as a sodium ethoxide हो जाता, तो मैंने क्या करा, अगर मैं बनाता हूं, अगर आपके reaction C H three C, generally हम क्या करते हैं, या तो आप देखो पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी बता रहा हूं मैं, C H two C C H three और एच और that is the C H C L और सी एच थ्री, इसकी रिएक्शन हमने किससे करा दी, C H two C H two O minus N A plus. इससे भी प्रोडक्ट हमारे पास जो बनेगा ये ओ माइनस भाई साहब आएंगे, अटैक करेंगे, रिलीज कर देंगे। एक पॉसिबिलिटी ये हो जाती तो प्रोडक्ट हमारे पास क्या बन के आता, C H three C H two C C H three, that is the C H C H C L और C H three, sorry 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 sorry, this is the C H three और ओ सी टू एच फाइव। अगर मैं बात करता हूं इसको लेकर, मतलब एक एग्जांपल हम ये भी तो ले सकते थे, C H three C H two C C H three H और this is a C H O minus और C H three plus C H three C H two C L, same product हमें मिल जाता। This O minus will attack and release, बस ग्रुप बल्कि हो जाता तो थोड़ा सा प्रेफरेंस नहीं होता, वरना वो ज्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा, उसके थ्रू रिएक्शन आपको करानी चाहिए। आप दोनों में से कुछ भी लिख कर आते you will get the marks, but preference इसको दी जाती है अगर कोई ऑप्शन पूछा जाए तो, क्योंकि वो जो अटैकिंग ग्रुप है वो इतना बल्कि नहीं है, उस पर जाके अटैक कर देगा। It is a two degree वाला अल्काइल हैलाइड, ठीक है, लीव करेगा और ये वाला कंपाउंड बना देगा। पॉइंट क्लियर हो गया। प्रेफर्ड किसको दिया जाएगा, ऊपर वाले को। नाउ ठीक है, प्रीवियस उसमें क्वेश्चन देखते हैं। यस, अच्छा ये मार्कर की बात करूं तो कितने मार्क का क्वेश्चन है हमारे पास, it is a thirty two का B part, and if I am talking about this question it is a thirty two का बी पार्ट is हमारे पास वन मार्क का क्वेश्चन है।
चलिए now next आता है कन्वर्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है कन्वर्ट, एक पेज और कहां गायब हो गया, कन्वर्ट टॉलवीन, किसको कन्वर्ट करना है, toluene to nitrobenzoic acid, three nitrobenzoic acid. अच्छा चलिए, टॉलवीन से मुझे क्या कन्वर्ट करना है, this is the C H three और this is the three nitrobenzoic acid C double O H और एन ओ टू, यही हो गया। अच्छा अगर मैं पहला पार्ट लिखता हूं, मैंने क्या कराया, टॉलवीन की रिएक्शन सी एच थ्री, टॉलवीन की रिएक्शन पहले मैं किससे कराऊंगा, पहले मैंने करा दी है सी, अब भाई बेंजोइक एसिड है तो पहले मैंने KMnO4 से करा दी है H plus की प्रेजेंट में और हीट कर दिया। अच्छा ये अगर मैं हीट करता हूं तो ये बना देता है बेंजोइक एसिड और ये बनाएगा सी डबल ओ एच, और इसके बाद मैंने रिएक्शन करा दी है कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ और कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four के साथ। अगर मैंने ये रिएक्शन करा दी तो मेरे पास इस पे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा और प्रोडक्ट बन के आएगा this is the C double O H और एन ओ टू। पॉइंट क्लियर हो गया, हमारे पास सी डबल ओ एच और एन ओ टू लगकर आएगा। Come to the next one, अगर हम बात करते हैं, अच्छा अच्छा पीछे वाला तो भूल ही गया मैं, एक और यह है benzene to M bromo sorry M metanitro acetophenone, metanitro acetophenone, benzene to metanitro यानी कि मेटा पोजीशन पे एन ओ टू और एसिटोनाइट्रोफिनॉन यानी कि C double bond O aceto, this is a C S three. बस क्या करना था, ज्यादा कुछ नहीं हमारे पास। इस रिएक्शन को हमने क्या कर दिया है, अगर आपकी कन्वर्जन की बात करते हैं तो C S three C double bond O C L oblique A L C L three से रिएक्शन करा देनी है। जब आप इस रिएक्शन को कराओगे तो आपके पास आएगा this become C double bond O C H three और यहां से हमारे पास चला जाएगा this H N O three concentrated, लिखना मत भूलिएगा, कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four. बस दो स्टेप का ये रिएक्शन था, आपके पास वो वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। चलिए come to the next one, अगर हम बात करते हैं चलिए अब आती है बारी क्वेश्चन नंबर 32 के और वाले पार्ट की। तो ये फाइव मार्कर क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 32, अगर हम इसे रीड करते हैं तो हमारे पास ये बोलता है कि out of formic acid and acetic acid, एक हमारे पास फॉर्मिक एसिड है और एक एसिटिक एसिड है, which one will give the HVZ reaction. पहले तो HVZ reaction क्या है इसको अभी हम देखेंगे। Reaction, give a suitable reason in support of your answer and write a chemical reaction involved. अब बेसिकली अगर हम बात करते हैं, क्योंकि इसके लिए आपको HVZ reaction का पता होना जरूरी है। अगर मैं HVZ reaction की बात करूं तो HVZ reaction होती क्या है, जब आप एसिड मतलब सॉरी आप जब कार्बोक्सिलिक एसिड जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन अवेलेबल है उसकी रिएक्शन आप हैलोजन और रेड फास्फोरस की प्रेजेंस में कराते हैं तो उस अल्फा हाइड्रोजन की जगह पर उसे रिप्लेस करके क्या लग जाता है हमारे पास, X लग जाता है, और X क्या है, Cl और Br हो सकता है। चलिए ये रिएक्शन मैंने ऑलरेडी यहां पर लिख दिया है, this should be, this can be Cl और Br। अगर मैं इस रिएक्शन की बात करता हूं, मैंने हेल वेलहार्ड जेलेंस्की रिएक्शन, इसी का शॉर्टकट नेम होता है HVZ। आपने खास बात देखी कि यहां पर ये H हटकर आपके पास X लग गया। चलिए नाउ बारी आती है हमारे पास फॉर्मिक एसिड की। Formic acid is H C double bond O O H, no alpha hydrogen, no alpha hydrogen. जब अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो X2 oblique red P और this is the first and second H2O, आप लिखेंगे नो रिएक्शन। यहीं पर अगर हमारे पास एसिटिक एसिड हो जाता है तो C H three C double bond O O H, this will react alpha X two oblique red P और सेकंड आ जाता है H2O की प्रेजेंस में, तो this will form C H two X और C double O H. Yes, acetic acid will give. आप फाइनली आंसर में चाहे तो इतना भी लिख दोगे, छोड़ दोगे तो भी काम चल जाएगा। लास्ट में फाइनली जब आप लिखते हैं, अगर मैं आपकी इसकी ब्रेकिंग की बात करता हूं, अगर मैं इसकी ब्रेकिंग की बात करता हूं तो यहां ब्रेकिंग में हमारे पास इस रिएक्शन को लिखने में आपके पास हमारे पास वन टू मार्क का गिव द रीजन, हाँ it is a two mark question. आपका एक मार्क तो इस रिएक्शन पे चला गया, एक मार्क इस पर आ जाएगा कि out of this which one will give, which one will not give. तो एक मार्क्स टोटल इस रिएक्शन पर, वन हाफ एंड हाफ इनकी इंफॉर्मेशन पे जाएगा कि why out of these two which one will give and which one will not give.
पॉइंट क्लियर हो गया आप सभी को, उम्मीद करता हूं ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा। Come to the next one, alcohols are acidic but they are, ठीक है, alcohol they are weaker acid than water, ये वीकर एसिड है देन वाटर से, ठीक है। Arrange various isomers of butanol in increasing order of their acidic nature, give a reason for the same. चलिए बच्चों ना मैं आपको इसकी थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन देता हूं। देखो दो एक्सप्लेनेशन इसके मिलते हैं। अगर मैं अगली बात करता हूं पहले, तो पहले मैं आपको सिंपल सा एक लॉजिक बताता हूं। फॉर एसिड, फॉर एसिड आई, ये एक्सप्लेनेशन आप लोगों के लिए है, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन फॉर आप लोगों के लिए है, ये एक्सप्लेनेशन एग्जाम में लिखने वाला अभी मतलब आपको कैसे समझना है इस चीज के लिए है। For acid, if I am talking, suppose that I am talking about an acid HA and it will form H plus plus A minus. This is an acid and this is known as a conjugate base. क्या बोला जाता है इसे? Conjugate base. अब right now conjugate base, if conjugate base of an acid is stable, if conjugate base of an acid, ऐसे ना लिखकर आप ऐसे लिख दिए, stable the conjugate, stable the conjugate acid, stable the conjugate acid नहीं base, conjugate base, more is the acidic nature of acid, more the acidic strength of the acid. जितना ज्यादा स्टेबल ये A minus होगा उतना ज्यादा स्टेबल एसिड होगा। चलिए एक रीजन तो ये आता है। दूसरा भाई आर ओ एच हो, इसे इसे दूसरे तरीके से, इसकी वजह से अगर हमारे पास जो एसिड बन के आएगा वो आएगा आर ओ माइनस, और वाटर की वजह से जो एसिड बन के आएगा that will be, अगर हम यहां से H और H निकाल देता हूं तो H O minus. This is a conjugate base, conjugate base. तो कॉन्जुगेट बेस में due to plus I effect, इसका प्लस आई इफेक्ट होता है, इसके प्लस आई इफेक्ट की वजह से ये लेस स्टेबल है।
किससे कंपेयर कर रहे हैं? Less stable as compare to HO. Means अगर आपसे पूछा जाए R O minus and H O minus, this is a less stable stability order. जब स्टेबिलिटी ऑर्डर लेस होगा तो हमारे पास ज्यादा स्टेबल वो होगा, तो स्ट्रॉन्गर एसिड भी वाटर हो जाएगा। Hence less stable, hence water is, water is stronger acid than alcohol, than alcohol. O L है लास्ट में, अल्कोहल। पॉइंट क्लियर आ गया? ठीक है, this is a one way. क्या आपको इस पैटर्न पे ऑब्जर्व करना है। अगर हम बात करते हैं, if I am talking about another way, another way क्या, पहले दोनों के बेसिस पे एक्सप्लेनेशन कर दूंगा। भाई मुझे पता है कि आर ओ एच, भाई इस बॉन्ड में ये प्लस और ये, सॉरी ये माइनस ये प्लस, और H O H, this is a partial positive partial negative. More the polarity of this bond, more is the acidic nature, more the polarity of this bond, more the acidic nature. भाई जितना ज्यादा पोलैरिटी होगी उतना ज्यादा एसिडिक नेचर होगा, ये फंडा याद रखना। तो हमारे पास क्या होता है यहां पर, it will show plus I effect. तो इसकी वजह से this, due to this polarity of OH bond decreases, due to this, due to this polarity of OH bond decreases, polarity of OH bond decreases, ये डिक्रीज करती है। तो अब जो polarity decrease, hence acidic nature decrease, hence acidic nature decreases. अब आप कहोगे सर क्या ऐसी ऐसी लिख कर आना है क्या? नहीं, आपको इसको थोड़ा सा लाइन में कन्वर्ट कर देना है, मतलब प्रॉपर लैंग्वेज में लिख देना है। There is a to दो way how to explain it. There is a two way. First one, आप उसका कॉन्जुगेट बेस बनाइए, कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी चेक करिए। More the stable conjugate base, stronger is the acid. जितना ज्यादा स्टेबल उतना ज्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड।
प्लस आई वाले इफेक्ट्स वाले ग्रुप जो है प्लस आई इफेक्ट दिखाते हैं, वो डिक्रीज करते हैं स्टेबिलिटी, माइनस आई इफेक्ट वाले इंक्रीज करते हैं स्टेबिलिटी। दूसरा, प्लस आई वाले पोलैरिटी इस बॉन्ड की कम कर देंगे, माइनस आई वाले पोलैरिटी इस बॉन्ड की बढ़ा देंगे। वही सेम लॉजिक, पोलैरिटी बढ़ानी है, मतलब रीजन प्लस आई है। आपको अगर ये वर्ड आप मिस कर गए लैंग्वेज में, चाहे आइदर इस वाले वर्जन से लिखे चाहे उस वाले वर्जन से लिखे, if you miss this word तो चांस है कि एग्जाम में मार्क्स कट जाएं। पॉइंट क्लियर हो गया? चांस है एग्जाम में मार्क्स कट जाएंगे। तो चलो आओ, अब हमारे पास क्या हो गया, हमने इसके बारे में समझ लिया कि why alcohol is less acidic, हमारे पास hence acidic nature decreases, why alcohol is less acidic than water. पहला पॉइंट हमने ये समझ लिया। If I am talking about the isomers of alcohol, isomers of butanol, अगर मैं आइसोमर्स की बात करता हूं तो A C H three C H two C H two C H two O H, B C H three C H C H three, नहीं अभी ये नहीं, C H two C H C H three और ओ एच। तीसरा तो C H three C H C H three और C H two O H and the D one C H three and C H C H three, और ये एच मिटाते हैं यहां से, that become C H three और ओ एच। इसका नाम है butane one ol, butane two ol, two methyl butanol, और this is the two methyl, two methyl butane two, sorry ऊपर वाले में प्रोपेनॉल आएगा, two, two methyl propanol, this is a two methyl two prope propane two ol.
चलिए बच्चे हमारे पास ये आइसोमर्स आ गए। अब देखो ध्यान से, सबसे ज्यादा इंडक्टिव इफेक्ट किसका होगा हमें ये देखना है। मैंने क्या करा, मैं मेरे को तो ज्यादा बेटर लगता है इनके आप क्या बना दीजिए, इन सब के कॉन्जुगेट बेस बना दीजिए। एच हटाइए और बनाइए C H three, C H two और सी एच टू और C H two O minus. दूसरे का बनेगा C H three, C H two, C H, C H three O minus, C H three, C H, C H three, C H two O minus. अगर हम बात करते हैं इस वाले केस में तो ये आएगा C H three, C H two, C H three, C H three और ओ माइनस। अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करता हूं तो हमारे पास स्टेबिलिटी के मामले में ये चलेगा, this is the stability order. सबसे ज्यादा स्टेबल वो है, then ये, then ये, then ये वाला। This is the, uh, uh, if we I say these are the alkoxide ions, these are the alkoxide ion. तो क्यों भाई इसका सबसे ज्यादा इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा इन तीन का, then हमारे पास इसमें लगेगा, then इसमें लगेगा, ठीक है, इसमें ज्यादा लगेगा, इसमें उसके बाद, इसमें उसके बाद। फिर हमारे पास इस ऑर्डर की वजह से सबसे लीस्ट स्टेबल वो है जो सबसे ज्यादा लीस्ट स्टेबल है वो पुअर एसिड है। तो एसिडिक नेचर अगर मैं बात करता हूं तो acidic nature A then B. अब इन्होंने डिक्रीजिंग बोला हुआ है या इंक्रीजिंग बोला हुआ है ये देख लेते हैं। इन्होंने बोला हुआ है बच्चों increasing order of acidic nature. तो आपको जब increasing order of acidic nature लिखना है तो your answer should be increasing order लिखना होगा, तो आपको लिखा जाएगा that is a D then C then B then A. This is a order of increasing order, increasing order of acidic nature, increasing order of acidic nature. Point clear हो गया, increasing order of acidic nature, ये हमारे पास ऑर्डर रहेगा। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये थोड़ा सा आपको लग रहा होगा ये एक्सप्लेन करने में थोड़ा सा टाइम लगा इसको, वरना आप अगर सोचेंगे तो ये आंसर बहुत लंबा नहीं है, ठीक है। ये एक्सप्लेन करना था मुझे आप लोगों को, इस वजह से मुझे टाइम लगा है ये। Okay, come to the next.
An organic compound, now it's a C part, an organic compound which is a Grignard reagent is used to obtain 2 methyl butane 2 ol। पहले मैं ना 2 मिथाइल ब्यूटेन 2 ऑल बना लेता हूं, तो मेरे पास C H, C H, C H, चार कार्बन की चेन है, तो सी एच और चार कार्बन की चेन बन गई butane. 2 methyl butane 2 ol, मतलब कि यहां पर भी मैंने क्या लगा दिया है, ओ एच लगा दिया और this is a C H three, तो ये एच मुझे अब हटाना ही पड़ेगा यहां वाले पे, this become C और ये, हाँ जी, on reaction with carbonyl compound C H three, C H three, नहीं C, not C H three, it should be two C H three. हमारे पास ये कंपाउंड बन के आया बच्चों। अब यार on reaction with carbonyl compound B हमने क्या कर दिया, ए हमारे पास जो है एक compound A, A is the Grignard reagent है और वो ए क्या है, identify A and B and write the equation. चलिए ए प्लस बी की इक्वेशन कराए, आप ना पहले ऐसा रिप्रेजेंट कर दीजिए। फिर यहां पर ना मुझे जो नजर आ रहा है, जो मेरे दिमाग में भी चला है क्वेश्चन को देखकर, मेरे दिमाग में चला है कि there is a two possibility. अगर मैंने C H three M G B R का रिएक्शन किसके साथ करा दिया, C H three C double bond O C H two C H three, this is A और this is B. चलिए आइए रिएक्शन कराते हैं। जब बच्चे इसकी रिएक्शन कराई तो ये भाई साहब का काम क्या होता है, आपको ये बता रहा हूं मैं, लिखने के लिए आपको नहीं लिखना है वहां पर, आप तो सिंपल इतना करेंगे, अगर आपको रिप्रेजेंट करना भी हुआ तो यहां पर आप निगेटिव यहां पॉजिटिव दिखाएंगे, this negative will attack, bond will break, तो what will form, आपके पास बन के आएगा सी एच थ्री सी, एक सी एच थ्री ये कनेक्ट हो गया, ओ माइनस और सी एच टू और सी एच थ्री, ठीक है, हमारे पास ये कनेक्ट हो जाएगा। अब राइट now further इसका हाइड्रोलिसिस कर देंगे। अच्छा यहां एम जी बी आर लिख दीजिएगा, ठीक है, यहां एच टू ओ कनेक्ट कर देंगे तो हमारे पास आएगा C H three C O H C H three और C H two C H three. क्या टू मिथाइल ब्यूटेनॉल नहीं बना? यस बन गया। तो यानी ए ये हो गया, बी ये हो गया। अच्छा बच्चों एक पॉसिबिलिटी जो मुझे और नजर आ रही है that should be, अगर मैं C H three C H two और एम जी बी आर की रिएक्शन किसके साथ करा दी मैंने? MgBr की रिएक्शन मैंने करा दी plus C H three C double bond O और सी एच थ्री। यहां से यहां निगेटिव, यहां positive, this negative will come and attack, a bond will break like this. What will happen? C H three C O minus C H three और सी एच टू और सी एच टू। अच्छा गाइज, अगर मैंने एच टू ओ से रिएक्शन करा दी तो क्या होगा? जल्दी से बताइए, ये क्या बनेगा? C H three O H C H three और सी एच टू और सी एच थ्री। कई बच्चे कहेंगे सर ये तो बन गया है टू इथाइल प्रोपेनॉल टू। अरे पगलो, ये देखो वन टू थ्री फोर है भाई। तो हमारे पास, अच्छा नंबरिंग मैंने गलत कर दी, मैं ही बन गया पागल। वन टू थ्री फोर, हम्म, वन टू, क्या नेम है इसका? Two methyl propane butane two ol, two methyl butane two ol. अरे आया समझ में? आया या नहीं आया है भाई? भाई समझ में आया हो तो जरा बस कमेंट में मुझे यस लिख दे यहां पर इस मोमेंट पर। ये चीज क्लियर हो गई या नहीं हो गई? ये आर एम जी एक्स की रिएक्शन है। चलिए उम्मीद करता हूं क्लियर हो गया होगा। इस केस में this is A, this is B, आप दोनों में से कुछ भी आंसर लिखकर आइए, आपके पास मार्क्स आपके कटेंगे नहीं, आपको मिलेंगे। Come to the next one. अगर हम अगली रिएक्शन, अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं, वैसे तो एक पार्ट कंप्लीट हो गया, नाउ ये पार्ट हमारे पास कंप्लीट हो गया। अब बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री और ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें और पार्ट भी है बट ये लास्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ये बोल रहा है an experiment was carried out in a laboratory to study the depression in freezing point one molar aqueous solution of aluminium nitrate A L N O three whole thrice and one molar aqueous solution of glucose. अच्छा, from the given figure identify the solution one and solution two. देखो उम्मीद करता हूं आपको विजिबल होगा, this is a solvent, this is a solution one, solution two, और इनमें ये पॉइंट ऐसे मिल रहा है। अच्छा डिप्रेशन किसमें ज्यादा है, सॉल्यूशन टू में ज्यादा है या सॉल्यूशन वन में ज्यादा है? अगर मैं फिगर से देखता हूं तो मेरे पास दिस इज द, मैं ग्राफ को थोड़ा सा वो भरता हूं, This is a one solvent, this is one, this is two. देखिए डिप्रेशन किसमें ज्यादा है, इसके बाद सॉलिड फेज स्टार्ट हुआ है यहां पर, तो फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन जो है वो सॉल्यूशन टू में ज्यादा है। चलिए आइए इस पे सॉल्यूशन, इसके सॉल्यूशन पे डिस्कशन करते हैं। अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करता हूं तो depression in freezing point D F, आपको बस इतना लिखना है, freezing point is equal to I into K F into molality. So I से delta T F is directly proportional to I. अब आई की वैल्यू आपको निकालनी है। अगर आपने आई की वैल्यू निकाल ली, मीन्स समझ लो हमारे पास क्या हो गया, हमारा आंसर आ गया। भैया पहला सॉल्यूशन क्या था? पहला सॉल्यूशन ये बोलता है कि A L N O three, मतलब हमारे पास one M aqueous solution of A L O. पहला मैंने लिया वन मोलर AlNO3 का होल थ्राइस। चलिए भैया स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है ये, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, क्या है ये? Strong electrolyte. Strong electrolyte का मींस सॉल्यूशन एक्वस फेज में जाने पर ये कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाएगा। चलिए अगर हमने एल्यूमिनियम NO3 को ब्रेक करा तो it will form aluminium three plus plus हमारे पास निकल के आएगा NO3 minus, और वो भी थ्री टाइम्स। भैया एक बार देख लो, हमारे पास फॉर्मूला ये है। चलिए कम टू द नेक्स्ट, हमने मान लिया कि t is equal to zero time पर हमने इसके जीरो मोल लिए, सॉरी जीरो कह रहा हूं, जीरो लेंगे तो क्या ही फायदा होगा रे भाई, वन, वन मोलर एक्वा सॉल्यूशन ही बोला हुआ है हमें। तो t is equal to t जब कंप्लीट हो जाता है t time पर, जितना टाइम उसे चाहिए था टूटने के लिए, अब ये खत्म, अब ये कंबाइंड फॉर्म में नहीं बचा है सॉल्यूशन के अंदर, it will break and it will convert into the one, एक वन आयन बनेगा एल्यूमिनियम थ्री प्लस के और थ्री आयन बनेंगे NO3 माइनस के। गाइस I is equal to होता है number of moles after dissociation, number of moles after dissociation divided by initial mole taken.
Initial mole taken. तो मेरे पास क्या है, I is equal to, अगर हम बात करते हैं number of moles after dissociation upon initial moles taken, तो नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए, 1 plus 3 divided by initial mole 1, that is a 4। क्या निकल के आया हमारे पास, 4 निकल के आया। बच्चे अगर हम बात करते हैं आई इसके लिए कितना आया है, 4 आया है। नाउ 1 मोलर ग्लूकोज, ग्लूकोज ही बोला है या फिर सुक्रोज बोला हुआ है, glucose, glucose solution, glucose solution मतलब glucose will not break. Glucose होता है C six H twelve O six, it will not break, ये किसी आयंस में ब्रेक नहीं होता, तो इसके लिए आई होता है 1। So more the value of I, more is the हमारे पास क्या हो जाएगा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। भाई मैंने बोला ना आई, तो सॉल्यूशन 1 और सॉल्यूशन 2, आओ पहले पेज पलट के देखते हैं किसके लिए बात हो रही है। सॉल्यूशन 1 हमारे पास ऊपर वाला है, सॉल्यूशन 2 नीचे वाला, तो यानी कि हमारे पास सॉल्यूशन 1 हो गया 1 मोलर ग्लूकोज, और इसमें आएगा हमारे पास solution 2 1 molar A L N O three whole thrice, A L N O three whole thrice. आ गया पॉइंट समझ में, A L N O three whole thrice. तो गाइस हमारे पास ये इतना पोर्शन था। इट इज ए, अगर मैं मार्कर की बात करूं तो it is a 2 marker, just wait, it is a 2 marker question. हमारे पास एक मार्क तो इस बताने में चला जाएगा कि भैया इसमें से क्यों है, और एक इस मार्क पे आ जाएगा, एक इस पर आएगा, मतलब एक आंसर पे आएगा और एक उसके रीजन एक्सप्लेनेशन पे जाएगा कि भैया 2 मार्क में से कितने मार्क्स इसमें से दिए जाए। Come to the next one, the osmotic pressure of a solution of a cane sugar was found, found to be 2.46 atm at 2.46 atm at 300 Kelvin if the solution was diluted 5 times. Solution हमने क्या कर दिया, 5 टाइम डाइल्यूट कर दिया है। Calculate the osmotic pressure, calculate करना है at the same temperature. How can the osmotic pressure of the gas given cane sugar solution to be solution be decreases without changing its volume, give a reason for your answer. Guys हमारे पास क्या होता है, Osmotic pressure का pi is equal to C R T होता है। What is C? C is the concentration. तो can I say pi is equal to N upon V into R T?
बच्चे अब दो चीजों पर है भाई, देखो अगर मैं बोलूं पाई, पाई अगर डिपेंड करता है, एक तो डिपेंड करेगा सी पर और एक डिपेंड करता है टी पर। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट तो सी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, कॉन्सेंट्रेशन कांस्टेंट तो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है, मतलब टेम्परेचर के डायरेक्ट। अगर हमारे पास भाई, अब देखते हैं इसको कैसे हम इसको डील करते हैं। पहले हम करते हैं Osmotic pressure वाले उसको डील। इन्होंने बोला है कि 2.46 ATM at 300 Kelvin if the solution was diluted 5 times, ठीक है, हमने क्या करा 5 टाइम्स। तो बच्चे इस बेसिस पर at constant temperature, at constant temperature we know that कि pi is directly proportional to C। तो हमने बोला कि pi one upon pi two is equal to C one upon C two. Osmotic pressure पहला क्या है, 2.46 डिवाइडेड बाई पाई टू मुझे निकालना है। कॉन्सेंट्रेशन अगर सी कर दी है तो उसको क्या कर दिया, डाइल्यूट कर दिया, मींस डिक्रीज कर दिया है सी बाई फाइव। बस कुछ नहीं, सी से सी कटा, 5 ऊपर गया, तो 2.46 is equal to 5 pi 2, so pi 2 is equal to 2.46 divided by 5। If we solve this part तो जीरो पॉइंट फाइव फोर जा पाँच को बीस, चार चार आया छह, पाँच निम पैंतालीस और एक आया टू, जीरो पॉइंट फोर नाइन टू। जो भी यूनिट गिवन होगा उस यूनिट में आप अपना डेटा रख देंगे। ये यूनिट कितने में गिवन है, एटीएम, तो your answer should be ATM. और भैया डे यूनिट मत मिस करना, आधा नंबर खा जाते हैं फिर एग्जामिनर, उसको भूख लग जाती है। पॉइंट क्लियर हो गया। ये यूनिट भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके पास अधिकार है एग्जामिनर के पास कि आपने यूनिट नहीं लिखा है, आधा मार्क्स उड़ा दो। अगर आपको लगता है कि आप ऐसी बस 70 में से 24-25 नंबर वाले हो तो एक बार को वो इग्नोर कर देगा, वो आपको पास करने के चक्कर में कि भाई आप पास हो जाएं, आपका साल बर्बाद ना हो। अगर आप if you are 60 above marker, 70 में से आपके 60 से ऊपर नंबर आ रहे हैं तो इस पर नंबर उड़ जाएंगे, इस पर फिर नंबर नहीं मिलेंगे if you don't write the ATM. ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूं क्योंकि मैंने चेक की हुई है नोट आंसर शीट्स। चलिए come to the next one, इसकी मार्किंग। अच्छा हाँ, अब राइट now इन्होंने सेकंड पार्ट और पूछा हुआ था कि how can we osmotic pressure of the given cane sugar solution be decrease without changing its volume. Right now I am not changing the volume, मैं मोल्स वैसे ही नहीं घटा रहा घटा रहा था भाई, प्रेशर वॉल्यूम से, वॉल्यूम से कॉन्सेंट्रेशन घटा रहा बढ़ा रहा था मैं, भाई पानी ऐड कर दिया या पानी कम कर दिया किसी तरीके से। राइट now मैं वॉल्यूम नहीं चेंज कर रहा, तो जब वॉल्यूम नहीं चेंज कर रहा तो pi is directly proportional at constant volume, at constant volume ऐसे लिखेंगे, at constant volume Pi is directly proportional to temperature. So to decrease the osmotic pressure या on decreasing the temperature, on decreasing the temperature, osmotic pressure, osmotic pressure will decrease, will decrease. चलिए नेक्स्ट आता है हमारे पास नेक्स्ट पार्ट, यहां तक हो गया। अच्छा, इसका मैंने वो नहीं बताया आपको, ब्रेकेज। अगर मैं ब्रेकेज की बात करता हूं, it is a 3 marker question. 3 mark में से 2 मार्क इस पे जाएंगे और 1 मार्क इस पे जाएंगे। It is a 3 marker, ठीक है। 2 मार्क में से एक तो प्रोपोर्शनलिटी में मार्क्स मिल जाएगा। अच्छा, यहां पर ये चीज मेंशन करना या फिर ये वाली चीज तो है ही, ये फॉर्मूला भी लिखना, आधा मार्क्स तो ऐसे ही मिल जाएगा, ऐसी इस फॉर्मूले पे भी आधा मार्क्स मिल जाता है। चलिए come to the next one, और पार्ट 33 का और पार्ट एंड इस पेपर का last question. While giving, while giving intravenous injection, intravenous injection to the patient, हम पेशेंट को दे रहे हैं, the doctor take utmost care of the concentration of the solution used. बच्चे सलाइन वाटर एक होता है, नमक का पानी। क्या करा जाता है, वो बोला नहीं जाता, जब कई लोग बीमार पड़ जाते हैं, हॉस्पिटलाइज होते हैं, तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा उन्हें बॉटल चढ़ती है। वो बॉटल इज नथिंग, उसी में कुछ कुछ चीजें ऐड करते हैं, वो bottle is nothing, that is the saline water. What is the saline water? Saline water जो होता है, सेलाइन वाटर ये होता है 0.9% mass by volume, mass by volume solution of, solution of NaCl, and it is a similar with blood fluid, and it is similar and it is isotonic, isotonic with blood fluid. बच्चे ये मैंने इंफॉर्मेशन जस्ट पास करी है आपको ताकि मैं इसको समझा सकूं, ये नहीं लिखना है एग्जाम में। हमारे ब्लड में जो फ्लूइड होता है उसकी जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो 0.9%, ये एनसीईआरटी की लाइन है, एक बार डेटा चाहे तो क्रॉस चेक कर लीजिएगा, एनसीईआरटी का लाइन है, और 0.9% mass by volume NaCl solution is known as a saline water. Point clear हो गया, सेलाइन वाटर हो गया। आइए मैं बात करता हूं अभी इसको, ठीक है, अभी बहुत ज्यादा केयर करते हैं solution use. Why is the necessity to check the concentration of these solution? Why is the necessity to check the these solution?
चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूं तो इसका आंसर पहले, इसको सॉल्व करने से पहले दो तीन चीजें और समझनी होती हैं। एक होता है Osmosis. Osmosis, Osmosis आप बायोलॉजी में, अगर कोई बच्चा बायोलॉजी से, बायोलॉजी बैकग्राउंड से है तो बायोलॉजी बैकग्राउंड वाले बच्चे को Osmosis फिर भी समझ में आता है। चलिए हम बात करते हैं, अगर पहले मैं समझता हूं Osmosis, ये बच्चे पार्ट अभी एग्जाम में लिखना नहीं है। अगर हमारे पास Osmosis की बात करते हैं, क्योंकि जब तक Osmosis नहीं समझेंगे तब तक ये वाला पार्ट आपको समझ में नहीं आने वाला। भाई मेरे पास हमने क्या करा, एक वैसे तो इसी, इसी पेपर में मैंने Osmosis को समझाया हुआ है, बट फिर भी मैं आपको दोबारा समझा देता हूं। This is a semi permeable membrane, तो एस पी एम, इन भाई साहब का काम क्या है, हमारे पास मान लो हमने यहां पर सॉल्वेंट यानी कि प्योर एच टू ओ फिल कर रखा है और यहां पर मैंने फिल कर रखा है N A C L solution. क्या फिल किया हुआ है, N A C L solution. Guys NaCl का सॉल्यूशन पानी। अच्छा वाटर के अमाउंट किधर ज्यादा है, वाटर का अमाउंट इधर ज्यादा है कंपैरेटिवली। तो जिसका अब ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन अलाउ किसको कर रही है, अलाउ कर रही है ओनली वाटर मॉलिक्यूल को। तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन ये बोल रही है कि भैया मैं वाटर या वाटर से छोटे मॉलिक्यूल को पास होने दूंगा, ऐसा मान के चलो। तो वो वाटर को इधर उधर जाने में नहीं रोक रही, पर NaCl के Na को और Cl को वो जहां है नहीं भाई तेरे लिए बाउंड्री है, तेरे को नहीं पास होने दूंगी। अब आती है बारी वाटर की, तो वाटर किधर जाएगा, वाटर जाएगा फ्रॉम हेयर टू हेयर। अगर मैं एज ए सॉल्यूशन बात करता हूं, एज ए सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में, तो सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेशन किसमें, ये तो प्योर सॉल्वेंट है, इसमें तो कोई कॉन्सेंट्रेशन है ही नहीं, कॉन्सेंट्रेशन तो इसी की ज्यादा है। तो हमारे पास Osmosis बोला जाता है movement of solvent molecule, solvent molecule through SPM molecule from, अब देखना with respect to NaCl concentration लिखा जा रहा है और कुछ नहीं, from higher concentration, sorry from lower concentration to higher concentration, from lower concentration to higher concentration, and concentration is with respect to, concentration is with respect to किसके रिस्पेक्ट में है, is with respect to हमारे पास concentration, lower concentration to higher concentration and concentration is with respect to हमारे पास किसके रिस्पेक्ट में है बच्चों, ये हो जाएगी हमारे पास सॉल्यूट के रिस्पेक्ट में। तो कुल मिला के अपने दिमाग में from lower to higher data रखिए कि हमारे पास मूवमेंट होगा। आपके पास अब, अब दिमाग में क्या रखना है, मान लेते हैं हमारे पास एक बीकर लिया, इसको मैंने एसपीएम से अलग कर दिया, this is, this is C1 और this is C2 and C1 is greater than C2। तो मुझे बताइए किधर से किधर जाएगा सॉल्यूशन? C1, yes, इधर से इधर जाएगा, C2 is lower ना, तो यानी C2 lower तो उधर वाटर ज्यादा रहा होगा कंपेयर टू सॉल्यूट। भाई वाटर ज्यादा तो वाटर ही मूव करेगा, वाटर ही मूव कर सकता है, तो वाटर के रिस्पेक्ट में लिखोगे तो फ्रॉम हायर टू लोअर। पर हमारी केमिस्ट्री में कॉन्सेंट्रेशन वाटर के रिस्पेक्ट में नहीं लिखी जाती है भाई, सॉल्यूट के रिस्पेक्ट में लिखी जाती है। क्लियर हुआ कुछ? चलिए अब राइट now आती है बारी दो वर्ड्स की। हमारे पास दो वर्ड्स की, एक बार मैं फिर से इसको समझाता हूं, मैं इसको फिर से समझाता हूं, एक बार मैं फिर से इसको समझाता हूं सो that कि आपको क्लियर हो जाए एक बार। और मैंने बोला this is C1, this is C2, C1 और C2 अगर हम बात करते हैं गाइस, C1 मैंने पीछे वाले केस में क्या लिया था, मैं वही उसी के साथ, C1 is greater than C2, C1 is greater than C2, तो यहां पर आप बोलेंगे solvent will move, solvent will move from C2 to C1। मैं बार-बार चिल्ला रहा हूं और मैं सही हूं। कई बच्चे कहेंगे नहीं सर Osmosis तो ये होता है from, uh, higher concentration to lower concentration. वो भैया विद रिस्पेक्ट टू वाटर होता है। केमिस्ट्री में आप विद रिस्पेक्ट टू सॉल्वेंट पढ़ते हैं, तो विद रिस्पेक्ट टू सॉल्वेंट, तो solvent move from C, C2 through C1। अच्छा, अब जब C2 की कॉन्सेंट्रेशन हमारे C1 की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, so C1 is hypertonic solution, solution with respect to, with respect to C2, and C2 is hypertonic, hypotonic solution with respect to C1. Guys, आप बड़े कंफ्यूज हो जाएंगे इसके रिस्पेक्ट में, तो मैं बड़ा ही एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। हाइपर मींस ज्यादा, हाइपो मींस कम। जिसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा वो हाइपर, जिसकी कॉन्सेंट्रेशन मतलब कम उसकी उसे बोलते हैं हमारे पास, जिसकी कॉन्सेंट्रेशन कम उसे हाइपर। राइट now अब, अब आता है आंसर, क्योंकि अभी तक ये हुआ कॉन्सेप्ट समझाना कि इस क्वेश्चन में क्या कॉन्सेप्ट रखना था। Right now blood cell, blood cell की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो है zero point zero point nine percent mass by volume. वही मास बाई वॉल्यूम है, आप एमवी से समझ जाओगे मास बाई वॉल्यूम है, ठीक है। इसे ज्यादा बेटर है वेट डब्ल्यू बाई वी लिखे, mass by volume W by V. अगर हमने मतलब जो सॉल्यूशन जो इंजेक्शन पुट किया, इफ मतलब NaCl सॉल्यूशन की, NaCl सॉल्यूशन भी हमारे पास 0.9% वेट बाय वॉल्यूम होगा तो nothing happen, means it is good for, for inject, good for inject, ठीक है। इफ NaCl सॉल्यूशन का concentration is more than 0.9% weight by volume, अब इसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है तो इट इज अ हाई, मतलब NaCl solution, NaCl solution is hypertonic, hypertonic. अगर ये हाइपरटोनिक हो गया बच्चों, इसकी कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, और ध्यान से देखो मैंने अभी पीछे एक्सप्लेन किया था कि सॉल्यूशन सी, अब C1 की कॉन्सेंट्रेशन मैंने C1 की कॉन्सेंट्रेशन मैंने ज्यादा रखी थी, तो सॉल्वेंट किधर से किधर जा रहा था, सॉल्वेंट जो मूव कर रहा था वो इधर से इधर कर रहा था, भाई इधर से इधर। अब ब्लड सेल मतलब नाउ क्या हो जाएगा, blood cell will shrink, श्रिंक, तो blood cell, blood cell will shrink, वो सिकुड़ जाएगी जैसे किसमिस होती है। अगर यही if NaCl solution concentration is less than 0.9% weight by volume, NaCl solution क्या होगा इस वाले केस में? NaCl solution हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक। तो ये क्या होगा हमारे पास? ब्लड सेल will swell. अगर आप अप्रोप्रिएट कॉन्सेंट्रेशन इंजेक्ट नहीं करते हैं तो या तो ब्लड मतलब या तो सॉल्यूशन हाइपरटोनिक हो रहा होगा या हाइपोटोनिक। दोनों के केस में एक में ब्लड सेल श्रिंक हो जाएँगी, एक में स्वेल हो जाएँगी। दोनों केस में ये डेथ का एक कारण बन सकती हैं। इस वजह से बहुत ही केयरफुली, बहुत ही ज्यादा ध्यान के साथ डॉक्टर इंजेक्शन को इंजेक्ट करते हैं, कॉन्सेंट्रेशन को चेक करके। आप अगली बार जब ध्यान जाएँ इंजेक्शन लगवाने तो कॉन्सेंट्रेशन उसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कॉन्सेंट्रेशन अप एंड डाउन हुई, आप गए। समझ में आया? क्लियर हुआ कितने इंपॉर्टेंस है? इस वजह से मैंने इस कॉन्सेप्ट में टाइम भी लिया। Come to the next one. अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 33 का बी, आई थिंक ये लास्ट पार्ट होना चाहिए। The solution of phenol was obtained by dissolving. अच्छा, सॉल्यूशन ऑफ फिनॉल, फिनॉल हो गया मेरे पास OH, uh, was obtained by dissolving 2 into 10 to the power minus 2. This is the 2 into 10 to the power minus 2 kg of, uh, phenol in 1 kg of, uh, uh, benzene. ठीक है, बेंजीन में हो गया। It was experimentally found to be zero point, uh, sorry, 73% associated. Uh, calculate the depression is the, uh, depression in the freezing point recorded. अच्छा, इन्होंने के एफ की वैल्यू नहीं दी है, that is a 5.12। अगर मैं प्रिसाइज चलता हूं तो और मैं मतलब देख लेता हूं, क्रॉस चेक कर लेता हूं। वैसे तो 5.12 है जहां तक मुझे याद है। और यस, यही है 5.12 यूनिट हो जाएगा केल्विन केजी पर मोल। ये है, ये डेटा बच्चों इन्हें देना चाहिए, मतलब ये मुझे वैल्यू याद थी रफली और बाई चांस ये सही याद थी मुझे इसके लिए, तो ठीक है। आइए बात करते हैं, हमें पता है कि delta F T F is I into, अगर किसी में एसोसिएशन और डिसोसिएशन होता है उस फॉर्मूले में आई का इन्वॉल्वमेंट जरूरी है। अगर ना एसोसिएशन हो ना डिसोसिएशन हो वहां आई मत पुट करिए, कोई जरूरत नहीं है। तो I into K F into molality. चलिए वन बाय वन डेटा निकालते हैं। क्या मुझे आई पता है? नहीं। क्या मुझे के एफ पता है? चलो अब पता चल गया मुझे के एफ। क्या मुझे मुझे मोलैलिटी पता है? नहीं। तो पहला डेटा मैं आई के लिए नहीं, पहले मैं मोलैलिटी के लिए कैलकुलेशन करता हूं। मोलैलिटी, मोलैलिटी बच्चों होती है N of solute upon mass of solvent, वो भी किसमें? केजी में। चलो हम यहां पे लाके डाटा भी फेंकेंगे, पर क्या मुझे मोल्स पता है? नहीं, मुझे मोल्स भी नहीं पता। तो मुझे मोल्स नहीं पता तो फिनॉल का जो मोलर मास होता है OH, अगर आप इसका फॉर्मूला निकालोगे तो C six H six O होता है ये। तो यानी कि seventy two plus six plus sixteen add करेंगे तो छह छह बारह और चौदह four nine ninety four gram. This is a molar mass. तो एन क्या निकल के आएगा बच्चों? एन निकल के आएगा हमारे पास ग्राम्स में गिवन है, केजी में गिवन है, तो टू इंटू टेन की power minus two into thousand grams में कन्वर्ट हो गया, डिवाइडेड बाई नाइनटी फोर। आप इसे रखें बीस अपॉन नाइनटी फोर, दैट्स ऑल, अभी इतना ही रखें। तो यानी आपको मोल्स मिल गए, सॉल्वेंट का वेट कितना है वन केजी, तो मोलैलिटी क्या निकल के आएगी, that is a twenty upon ninety four divided by one. चलो हमारे पास मोलैलिटी निकल के आ गई। आइए बच्चे हमारे पास phenol, phenol will get dimerize, क्योंकि डाइमराइज ही होता है, तो फिनॉल का weight OH, there is a two moles और दे विल डाइमराइज, और फिनॉल और डाइमराइज करके टू बनाते थे। चलिए देखते हैं T is equal to zero time पर अगर वन लेते हैं तो ये नथिंग, और पूरा का पूरा डाइमराइज करा दो तो ये खत्म हो जाएगा हमारे पास। नहीं, इन्होंने टू पूरा का पूरा नहीं बोला हुआ भाई, इन्होंने बोला हुआ है कितना डाइमराइज कराना है, सेवेंटी थ्री परसेंट, यानी कि अल्फा की वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन थ्री है।
तो वन माइनस, आप इसे काम करिए अल्फा लीजिए, ये बनेगा अल्फा बाई टू, तो I is equal to one minus alpha plus alpha by two divided by one, so that will be one minus alpha by two. और अल्फा इज इक्वल टू क्या होता है, जीरो पॉइंट, परसेंटेज में गिवन है तो परसेंटेज में जीरो पॉइंट सेवन थ्री है, तो पॉइंट इसमें मैंने वैल्यू पुट करी, तो आई की वैल्यू हमारे पास निकल के आती है बच्चों one minus zero point seven three by two, तो that is a one minus, that should be the zero point three one carry six five. अगर आप इसे माइनस करते हो वन में से, ये दस में से पाँच, नौ में से छह गए दो, आ, तीन, और नौ में से तीन गए six, zero point six five I. ठीक है, आई भी आ गया, एम भी आ गया, के एफ हमें पता है। तो डेल्टा टी एफ की वैल्यू अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो zero point I zero point six three five multiply by zero five point one two into that is the zero point, नहीं नहीं ये वैल्यू कितनी थी हमारे पास, twenty upon ninety four, twenty upon ninety four. इसको मैं अगर सॉल्व करूं तो बच्चे अब तो मैं केवल डेटा ही लिखूंगा, सॉल्व आप करिएगा, ठीक है, आप सॉल्व करिएगा। Answer is delta T F is equal to zero point six nine one kelvin. आप एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा, पॉइंट क्लियर, आप एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा, you will get the answer. आइए देखते हैं आगे कोई क्वेश्चन तो नहीं बचा, वैसे बचना नहीं चाहिए। This is the for visually challenge students. चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है। Which of the two solution one M, ठीक है, ये अभी हमने करा था, ये अभी हमने किया हुआ था, ठीक है, सेम टू सेम क्वेश्चन। इसके बाद फिर हमने the osmotic pressure of the solution is found to be two point four six, same done, already done हो चुका है ये अभी जो हमने अभी पीछे देखा था। Right now come to the next, while giving intravenous injection to the patient, yes done, ये भी डन हो गया। ये तो सेम ही क्वेश्चन है विजुअली चैलेंज स्टूडेंट्स के लिए, और this is also same done. But भैया एक इंफॉर्मेशन गायब है, मिलनी चाहिए एग्जाम में और मिलेगी आपको, ये इंफॉर्मेशन मिलेगी, नहीं मिलेगी तो आप इसे लीव कर देना भैया, वैल्यू किसको याद रहेगी, ये तो मुझे याद है by chance. Okay, so right now चलिए फिर बच्चों कैसा लगा आप लोगों को मतलब ये सॉल्यूशन? डेफिनेटली ये सॉल्यूशन अगर हम बात करते हैं, इसे मैंने पार्ट्स में अपलोड किया है आप लोगों के लिए, बट अगर मैं ओवरऑल कंबाइन करता हूं इसको तो ये कंबाइन तीन घंटे से ऊपर जा रहा होगा। बट बच्चों ये मतलब आपको एक्सप्लेनेशन के साथ मैंने पूरा बताया है, तो एक्सप्लेनेशन के साथ टाइम लग जाता है। आप इसे देखिए, समझिए, इसके बिहाइंड जो कॉन्सेप्ट है उसको अंडरस्टैंड करिए। अगर आपको किसी को भी कुछ डाउट है, कुछ भी है, तो आप कमेंट बॉक्स पे लिखिए, और अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आता है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप लिखिए, मैं उसका आंसर करूंगा। एंड आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिल जाएगा, आप उस पर भी आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। चलिए, आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज आप ये लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाइए। Thank you guys, thank you so much.